आज हम बना रहे हैं गौर की फली आलो इसको बनाना बहुती असान है और यह बहुती जादा मज़ेदार त्यार होगा इंशायला चलें इस रेसीबी को हम शुरू करते हैं गौर की फली हमने काट लिती और अच्छी तरीके से इसको दो लिया पतीली हमने चूले पर रख दी है आईल ले लेंगे एक कटोरी और यह एक कब बनता है और आईल को हम गरम कर लेंगे यह देखे माशाला आईल गरम हो चुका है एक बड़ी प्यास चोप करीबी इसके अंदर हम दाल देंगे इसको हलका नरम कर लेंगे गवार की पली हमने एक किलो लीती अब इसके अंदर हमें एक चम्मच जीरा दालेंगे माशालला प्यास नरम हो चुकी और जीरा भी बिरावन हो चुक है इसके अंदर दो चम्मच लसन अटरका पेस और तगरीबन एक अरी मिर्चे तीं इसमें दो चम्मच हरी मिर्चे चोप करीवी दो चम्मच लाल मिर्चे कुटीवी इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अधी चम्मच लाल मिर्चे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से क्यूंकि लग्सन अध्रक की इसमें से इसमेल ना है कि अजैकर माशाला दो से वा कि लिए ची की में से ब्रज़ीcc अब इसके अंदर हम टीमाटर जालेंगे पांज बड़े टीमाटर नाल दें गए और लिए इससे मैं ने के अच्छी तरीके से होच देंगे हमने टिमाटो को मेच नहीं करना है ऐसे ही खड़े-खड़े रखने है अब इसके अंदर के जो हमने एक किलो फली ली भी थी तो इसको दाल देंगे इसमें इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे करिंगा चम अच्छी तो माशालला बहुत जबरदस आज है इसमें से इसके अंदर हम अलू भी दाल देंगे ने किलो अलू लेले रहे देखें माशालला है इसको काट लिया है इसको 2-3 मिनट के लिए हम इसकी बुनाई करेंगे इसके अंदर हम एक चम्मच नमक का डालेंगे और नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा यह हल्दी रे गई थी आदी चम्मच हल्दी डालना है जहन से निकल लिया था मेरे इसको हम मिक्स कर लेंगे अपने ज़्दी की स्मेल इंशालेस में नहीं आएगी दुनाई के अंदर ही इसकी स्मेल नहीं आएगी यह देखें माशालला दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लिया अब इसके अंदर एक गिलास पानी का डाल देंगे और इसे हम तकरीबन 15 मिनट के लिए गलने के लिए छोड़ देता है यह देखें माशालला इसको 15 मिनट हो चुके हैं आलू हमारे गल चुके गवार की फली भी गल चुकी है बहुती जबरदस खुश्बूस के अंदर से उठ रही है अब इसे हम डिशाउट कर लेते हैं यह देखें माशालला कितनी जबरदस ग दौाओं में आद रखिएगा मुझे दीजी इजाज़त अल्ला आफिस